फालो उन व्लॉकम फ्रैंट्स XLo में एकactor फोर्मूला यूज ओता है vlookup का जिसके बारे में हम पहले discuss कर देंगे हैं लेकिन एक और फो फॉर्मूला यूज ओता जिसे हम lookup कहते हैं दोनों ही के बारे में इफ्रेंसेस देखेंगे यहां पर एक data हमारे पास है और दूसरा डेटा जो लुक अप के लिए बनाना है वी लुक अप के लिए उसे मैं यहां पर ले लेता हूं लाइक यहां पर रोल लंबर लिखा मैंने इसको रिसाइज करना तो यहां से अर्ड एज ओ आई करेंगे तो यह रिसाइज भी हो जाएगा प्रिसाइज होने के बाद फोड़ा सा यहां पर हम एक काम करेंगे वह यह है कि यहां पर टॉटल कैल्कुलेट करेंगे इसे इकवल्टू का निशान लगा करके कोई भी फॉर्मूला स्टार्ट होता है एकसल में और यहां से टॉटल हम कैल्कुलेट कर लेते हैं तो यह ठीक है तो आप देखिए color लगाने के लिए यहां पर हमें सिर्फ edge press करना है तो edge press करेंगे तो color वाली window open हो जाती है और जो भी color लगाना यहां आसानी के साथ आप लगा सकते हैं सिर्फ keyboard के मदद से ही आप इसको चला सकते हैं no problem ठीक है देख सकते हैं तो यहां पर हमें yellow color लग left side से यह search करेगा तो यहां roll number के ही base पे हमें search करना है अगर आप left side छोड़ देते हैं यहां से search करते हैं तो सिर्फ आपको इधर ही से search करना होगा उधर के data से यानि left side के data से कोई मतलब नहीं रहेगा चलिए फिलहाल मैं three जो roll number है उनका search करने के कोशिश करता हूँ यहां पर total पता करना है subject one का number पता करना है two का पता करना है क्या पता करना है तो हमें total पता करना है तो column index number count करते हैं यहां से count करेंगे one two three four five six seven eight तो यहां पे eight लिख देना है comma देकर के exact match के लिए zero देना है बंद करना है enter करना तो 183 यहां पर देख सकते हैं 183 आया हुआ है और यहां प एक different color से highlight भी कर देता हूँ ताकि आपको यह पता लगता रहे तो यह देखिए Mono का 183 आया हुए clear तो यह हो गया view look up अब look up को थोड़ा देख लेते हैं तो यहाँ पर आ जाते है look up को देखने के लिए जरूँद नहीं ठीक है तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ इस इत्वल टू look up पहले लगा लेता हूँ तो यह look up लगा लिया जो यहाँ role number है इसी के base पर हम search करेंगे कॉमा देंगे और हम पूरा यह अपना data में select कर रहा है heading ठोड़ करके क्योंकि heading अलड़ी हमारे पास है ठीक है तो यह हमने select किया और select करने के बाद क्या करना है इस तरीके से select करने के बाद कॉमा देना है और कॉमा देने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर name of student वाला पूरा heading आपको select कर लेना है तो इस तरीके से यह select कर लीजेगा select करने के बाद आपको क्या करना है select करने के बाद यहाँ पर student का नाम अगर देखना चाहे तो आपको यह वला select करना है तो यहाँ पर देखिए वैसे board of the university में मैं हूँ लेकिन यहाँ पर student का नाम आ जाएगा अभी फिलहाल तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पर roll number enter ही नहीं किया हमने तो यहाँ पर roll number one enter करता हूँ कामा लगाने के बाद आपको यह board of the university वाला option select कर लेना होगा पूरा तो यह जैसा ही select करेंगे बंद करेंगे bracket को और enter करेंगे तो यहाँ पर आपका result serious से show कर रहा है ठीक है यहाँ पर अगर मैं A11 को हटा देता हूँ ध्यान देजेगा A11 को हटा दिया और यहाँ roll number को कर दूँगा तो यह देखे यह UP board का है तो यहाँ UP board आएगा यह UP board हो गया अब अगर मैं यहाँ पर change करता हूँ like 10 कर देता हूँ तो यह roll number 10 किसका है तो यह 10 है देख लिए एक यह 10 है और यह किसका है CBSC board है या UP board है जो भी आया हुए वो आपके सामने है तो यहाँ पर देख लिए यह CBSC board है ठीक है अगर मैं यहाँ पर कर देता हूँ roll number 13 तो 13 किसका है CBSC board तो यहाँ पर आते हैं तो यह इसा नाम है और यह CBSC board दिया हुए clear है ना तो इस तरीके से look up आप आसानी के साथ use कर सकते हैं ठीक है उमीद करता हूँ बात समझ में आई होगे कि we look up और look up में क्या difference है ओके